Welcome guys, आपको फिर से स्वागत है एक नई क्लास के साथ, और जिसमें हम बात करने वाले हैं, याद रखिएगा, उद्यान विज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु को। याद रखिए यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट को रखा गया है वो सभी याद रखिए आपको एग्जाम में पूछे गए हैं या फिर पूछे जाने की संभावना है, इसलिए याद रखिएगा सभी पॉइंट को एक बार ज़रूर देख लेना, जिससे कि आपको सभी वीडियो के साथ ही क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए आज की इस इंटरेस्टिंग क्लास को स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास का जो बेल आइकन आएगा तो इसे ऑल पर ज़रूर दबा दें, जिससे जब भी हमारी कोई क्लास लगेगी तो वो आपको नोट के साथ साथ मिलती रहेगी। ठीक है, तो चलिए फिर आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि पोलार्डिंग किसे कहा जाता है। तो याद रखिएगा, मान लीजिए कोई पौधा है, ठीक है, कोई पौधा है जिसका जो तना होता है, इसको अगर हम मान लीजिए दो मीटर की ऊंचाई से जब ये बड़ा हो जाता है तो हम क्या करते हैं, याद रखिएगा कि दो मीटर जब इसकी ऊंचाई हो जाती है या फिर इससे अधिक हो जाती है तो हम क्या करते हैं, दो मीटर की ऊंचाई से इसे आप कट कर देते हैं ताकि इसकी अच्छी ग्रोथ हो और इससे हम अच्छा उत्पादन ले सके। तो इसके लिए याद रखिएगा जो दो मीटर की ऊंचाई से हम तने को काटते हैं, इसी क्रिया को क्या बोला जाता है, याद रखिएगा पोलार्डिंग कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि दो मीटर की ऊंचाई से पौधे के तने को काटना पोलार्डिंग कहलाता है। ठीक है, पॉइंट क्लियर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे कि पिंचिंग क्रिया किसे बोला जाता है। अब याद रखिएगा पिंचिंग में अगर हम बात करते हैं तो याद रखिएगा फूल वाले पौधों के ऊपरी भाग, तना का जो ऊपरी भाग होता है उसे हटाना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा पिंचिंग कहलाता है। अब याद रखिए यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है, इसमें याद रखिएगा आपको एक स्पेशल हाइट दे रखी है, इसमें याद रखिएगा आपको एक स्पेशल, ठीक है, एक स्पेशल हाइट दे रखी है कि आपको दो मीटर से ही कट करना है। लेकिन ये पिंचिंग है, इसमें याद रखिएगा तने को ज़रूर काटना है। अगर मान लीजिए कोई तना है जिसकी ज़्यादा ग्रोथ हो गई है, जिसकी हमें आवश्यकता नहीं है, तो उसे हम क्या करते हैं, कट कर देते हैं। और याद रखिएगा ये जो क्रिया होती है बेसिकली किसमें की जाती है, याद रखिएगा जितने भी जो फूल वाले पौधे होते हैं, यानी याद रखिएगा फूलों का अच्छा विकास करने के लिए हम क्या करते हैं, याद रखिएगा उनमें पिंचिंग क्रिया कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप एग्जाम्पल भी देख सकते हो कि ये जो पिंचिंग की क्रिया है ये सर्वाधिक किसमें की जाती है, याद रखिएगा गुलदाउदी में की जाती है। किसमें की जाती है, याद रखिएगा गुलदाउदी में की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछा गया है कि पेरी को कैसे तैयार किया जाता है। तो याद रखिएगा पेरी को नाशपाती से वाइन तैयार करना, याद रखिएगा पेरी को कैसे तैयार किया जाता है या फिर पेरी क्या होती है, वो नाशपाती से वाइन तैयार करना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा पेरी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है परगोला क्या होता है। अब यहाँ पर याद रखिएगा परगोला अगर हम समझने की कोशिश करें तो वैसे सामान्यतः याद रखिएगा आपने भी ये क्रिया ज़रूर अपनाई होगी।
अगर आप एक फल फूलों के अच्छे शौकीन हो, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आपका जो घर होता है, ठीक है, उनकी जो दीवार होते हैं, आपने ये देखा होगा, याद रखिएगा कुछ बेलें ऐसी होती है जिनके जो फूल होते हैं ना, ये काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं, काफ़ी आकर्षित हमें करते हैं। तो हम क्या करते हैं, याद रखिएगा कहीं से हम बेल को तोड़ लाते हैं और क्या करते हैं, हमारे घर के चारों तरफ या फिर सामान्यतः याद रखिएगा जो हमारा गेट होता है, मेन गेट होता है जो भी हमारे घर का, वहाँ पर हम लगा देते हैं, ताकि क्या कर सके जो बेल है ये क्या कर सके, याद रखिएगा जो हमारा दीवार है या फिर जो हमारा गेट है उसके चारों तरफ फैला सके, ठीक है, ताकि उसमें जब फूल आए तो वो आकर्षित लगे, वो अट्रैक्टिव लगे, देखने में अच्छी लगे। तो याद रखिएगा इन बेलों को घर की घर की चौखट पर लगाना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा परगोला कहलाता है। आप इसे देखना चाहते हो तो यहाँ पर सही से समझ सकते हो, वैसे यहाँ पर आप समझ गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं है कि याद रखिएगा बेलों को संधाई करके, बेलों की संधाई करके दरवाजों और दीवारों पर सजावटी आकार देना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा परगोला कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि नेक्टर क्या होता है। तो याद रखिएगा नेक्टर क्या होता है, एक प्रकार का पेय पदार्थ होता है जिसमें 20% फल जूस होता है, 15% टीएसएस की मात्रा होती है, 0.5% एसिड होता है। और, और ये क्वेश्चन याद रखिए आपसे पूछा गया था, ये वो आपकी जो एग्जाम हुई थी 2012 में, उसमें ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्या पूछा गया था, याद है नेक्टर क्या होता है, तो नेक्टर एक प्रकार का पेय पदार्थ होता है जिसमें क्या होता है, याद रखिएगा 20% जूस होता है, 15% टीएसएस की मात्रा होती है, 0.5% एसिड होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे यीस्ट क्या होता है। अब आपको ये तो पता है कि यीस्ट क्या होता है, एक प्रकार का याद रखिएगा फफूंद होता है, फंजाई होता है, जो क्या करता है याद रखिएगा जो बैक्टीरिया से बड़े आकार के होते हैं तथा शर्करा को अल्कोहल में किण्वन करने का काम में आती है। याद रखिएगा यीस्ट क्या होती है, एक प्रकार की फफूंद होती है जो क्या होती है बैक्टीरिया से बड़े होते हैं, ठीक है, बैक्टीरिया से बड़े होते हैं तथा क्या करते हैं याद रखिएगा शर्करा को अल्कोहल में किण्वन मतलब फर्मेंटेशन करने का ये कार्य करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। अब यहाँ पर याद रखिएगा दोनों पॉइंट वैसे देखने में सेम लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है, यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है। याद रखिएगा अगर इंग्लिश में देखना चाहिए तो एक डब्ल्यू वी है, एक है वी, लेकिन अगर हम हिंदी में बात करते हैं तो याद रखिए एक में बड़ी मात्रा है एक ही और एक में है छोटी मात्रा। तो अब यहाँ पर याद रखिएगा एक तो होती है वाइन, एक तो क्या होती है याद रखिएगा वाइन, तो उसे क्या बोला जाता है याद रखिएगा अल्कोहलिक पेय पदार्थ। वाइन जैसे कि शराब वगैरह, उनके लिए यहाँ पर यूज़ किया गया याद रखिएगा छोटी ई की मात्रा को। लेकिन अगर हम बात करते हैं बड़ी मात्रा तो इसका मतलब क्या होता है याद रखिएगा दीवारों एवं पौधों पर चलने वाली जो बेलों को मोटे रूप में, दीवार व पौधों पर चढ़ने वाली जो बेल होती है इनको याद रखिएगा मोटे रूप में क्या बोला जाता है, वाइन बोला जाता है। या फिर आप ऐसे मान सकते हो कि जो मोटी बेल, ठीक है, मोटी का यहाँ पर कैसी बात आप निकाल सकते हो जिसमें या तो बड़े फूल आते हैं या फिर वो दिखावट में थोड़ी सी ज़्यादा, यानी जो एक तो होती है हल्की जो कि काफ़ी बारीक दिखाई देती है, एक होती है थोड़ी मोटी, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत आपको है नहीं, बस आप यहाँ पर ये याद रखना कि एक में होता है छोटी मात्रा जो कि क्या होता है, एक शराब होती है, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर वाइन जिसमें बड़ी ई की मात्रा होती है। नेक्स्ट पॉइंट में हम जानेंगे कि विनेगर क्या होता है। तो याद रखिएगा विनेगर एक तरल उत्पाद होता है जो अल्कोहलिक व एसिडिक अम्ल से शर्करा व स्टार्च का किण्वन करने से बनता है। याद रखिएगा कि अल्कोहलिक और एसिडिक अम्ल से शर्करा व स्टार्च का किण्वन से कौन बनता है, विनेगर बनता है। और याद रखिएगा इसी का एक दूसरा नाम होता है और वो क्या होता है, याद रखिएगा सिरका। आपने पढ़ा होगा बेसिकली, याद रखिएगा सिरका। तो सिरका का दूसरा नाम क्या होता है, याद रखिएगा विनेगर कहलाता है। क्या होता है, याद रखिएगा सिनेगर का, सॉरी सिरका का जो दूसरा नाम होता है ये क्या होता है, विनेगर कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें याद रखिए आपको दिया गया है वेनी। अब यहाँ पर भी याद रखिए आप दो पॉइंट जरूर नोट कर ले, एक होता है वेनी, एक होता है फेनी। तो फेनी तो क्या होता है सबसे पहले हम ये जानेंगे, ठीक है। तो फेनी होता है एक प्रकार का पेय पदार्थ। पेय पदार्थ मतलब जिसका हम यूज जो करते हैं ये करता है पीने के लिए। जैसे कि मान लीजिए जैसे कि आप ये कोल्ड ड्रिंक पीते हो, वैसे याद रखिएगा फेनी होती है जो कि फल फ्रूट से तैयार की जाती है। लेकिन अगर हम बात करते हैं वेनी, तो वेनी का आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक तरीका होता है, किसका, दक्षिणी भारत में स्त्रियों द्वारा बालों को फूलों से सजाने का एक तरीका होता है। वेनी क्या कहलाता है, याद रखिएगा बालों को फूलों से सजाने का एक तरीका। लेकिन फेनी क्या होता है, एक प्रकार का पेय पदार्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है वेजिटेबल किसे बोला जाता है। अगर मान लीजिए आपसे कोई पूछ लेता है कि सब्जी क्या है, या फिर आप कैसे बोलोगे कि सब्जी की डेफिनेशन आप बताइए, तो अब इसे आप बोल सकते हो। अगर आपसे कोई पूछा है कि सब्जी क्या है तो आप बता सकते हो कि पौधे के फल, फूल, कंद जो सामान्यतः पकाने के बाद खाए जाते हैं उसी को याद रखिएगा सब्जी बोला जाता है। याद रखिएगा कि पौधे के फल, फूल, कंद जो कि सामान्यतः पकाने के बाद हम खाते हैं उसी को हम क्या बोल सकते हैं, याद रखिएगा सब्जी बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे वेजिटेबल फोर्सिंग क्या कहलाता है। तो याद रखिएगा वेजिटेबल फोर्सिंग, अब यहाँ पर याद रखिए एक पॉइंट आप जरूर नोट कर ले कि जो वेजिटेटिव सॉरी वेजिटेबल जो फोर्सिंग होती है ये क्रिया मुख्यतः किस में की जाती है, ये क्रिया मुख्यतः किस में की जाती है, तो याद रखिए ये की जाती है ग्रीन हाउस में।
याद रखिएगा जो ग्रीन हाउस होता है इनका जो मुख्य उद्देश्य होता है लगाने का ये यही रहता है। क्या रहता है इनका मुख्य उद्देश्य? याद रखिएगा वेजिटेबल फोर्सिंग। अभी वेजिटेबल फोर्सिंग क्या होता है यहाँ पर आप देख सकते हो कि बिना ऋतु की फसल उगाना ही वेजिटेबल फोर्सिंग कहलाता है। तीनों पॉइंट दोबारा से सुन लीजिए कि ग्रीन हाउस होता है, ठीक है, आपने देखा होगा ये ग्रीन हाउस होता है, जैसे कि मान लीजिए इसे एक ग्रीन कपड़े से ढका जाता है। ये याद रखिए एक कोई एक हेक्टेयर में भी लगाया जाता है। ग्रीन हाउस कितना भी बड़ा हो सकता है, ठीक है, इसका कोई क्षेत्रफल नहीं है, बस अपने यानी जितनी भी आवश्यकता है उसके अकॉर्डिंग से लगाया जाता है। ओके, इसे चारों तरफ से कवर किया जाता है, एक प्रकार का खेत, ठीक है, जिसे चारों तरफ से याद रखिए एक कपड़े से क्या किया जाता है, कवर किया जाता है। और इसके अंतर्गत क्या होती है याद रखिए, कुछ मशीनें होती है जो क्या करती है याद रखिए इसके तापमान को कंट्रोल करती है। जैसे कि मान लीजिए इसमें कितना टेम्परेचर होना चाहिए, इसमें कितनी आर्द्रता होनी चाहिए, ये सभी याद रखिएगा मशीनों के द्वारा मेंटेन की जाती है। इसलिए याद रखिएगा इसमें जो वेजिटेबल फोर्सिंग है ये क्रिया अपनाई जाती है। क्यों? क्योंकि याद रखिएगा अगर मान लीजिए, समझने की कोशिश करना कि अगर मान लीजिए ये जो सीज़न है ये टमाटर का है, ठीक है, लेकिन टमाटर याद रखिए अगर आपसे बोल दे ये सीज़न चल रहा है सर्दी का, ओके, और अगर हम बात करते हैं जायद में, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए सर्दी का चल रहा है सीज़न, और अगर आपसे कोई बोले कि टमाटर को आप जायद में उगा के दिखाइए, या फिर आपसे ऐसे कोई बोल देता है कि हमें जायद में टमाटर चाहिए, आप कैसे भी ला कर दो, तो उसके लिए हम क्या करेंगे याद रखिए ग्रीन हाउस पद्धति का प्रयोग करेंगे। क्या करेंगे? ग्रीन हाउस पद्धति का हम प्रयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि याद रखिए जो ग्रीन हाउस पद्धति है इसमें क्या होता है याद रखिए आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल क्लाइमेट को तैयार किया जाता है। अब आर्टिफिशियल क्लाइमेट क्या होता है? आर्टिफिशियल क्लाइमेट का मतलब यही है याद रखिए इसमें जो तापमान है, इसमें जो आर्द्रता है, ये सभी याद रखिएगा कृत्रिम तरीके से, कृत्रिम तरीका मतलब मशीनों के द्वारा याद रखिएगा नियंत्रित किया जाता है कि इसके अंतर्गत कितना तापमान होना चाहिए, कितनी आर्द्रता होनी चाहिए, ये सब कुछ याद रखिएगा मशीनों के द्वारा तैयार किया जाता है। इसलिए याद रखिएगा कि जो टमाटर है इसे हम किसी भी सीजन में, मतलब याद रखिएगा साल के 12 महीने में हमें टमाटर मिल सकता है। किस पद्धति से? ग्रीन हाउस पद्धति से। ठीक है, आई थिंक आप समझ गए होंगे ग्रीन हाउस पद्धति का कैसे प्रयोग किया जाता है और ग्रीन हाउस पद्धति होती क्या है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, इसके साथ साथ यार शेयर करना तो बनता है, तो एक शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, क्योंकि हम आपके लिए एग्रीकल्चर रिलेटेड डेली वीडियोस लाते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि ट्रिमिंग किसे बोला जाता है। याद रखिएगा ट्राइमिंग किसे बोला जाता है, तो याद रखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया फल फूल और सब्जियों वाले पौधे से अवांछनीय पौधे को भाग को हटाना।
फल, फूल या सब्जियों वाले पौधे से अवांछनीय पौधे के भाग को हटाना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा ट्राइमिंग कहलाता है। और ये क्रिया मुख्यतः याद रखिएगा मेरीगोल्ड गेंदा में की जाती है। किसमें की जाती है? मेरीगोल्ड गेंदा में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि सल्फ्यूरिंग, तो याद रखिएगा जो सल्फ्यूरिंग है ये बोला जाता है फल व सब्जियों को सल्फर से धुआना। सल्फर से धुआँ करना ही क्या कहलाता है? सल्फ्यूरिंग कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि सोड कल्चर किसे बोला जाता है। तो याद रखिएगा सोड कल्चर भी आपको एग्जाम में पूछा गया है, तो इसे भी आप जरूर नोट कर ले कि बगीचों की खाली पड़ी भूमि को घास उगाकर ढकना, बगीचों की खाली पड़ी भूमि को घास उगाकर ढकना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा सोड कल्चर कहलाता है। अब इसे आप ऐसे समझ सकते हो कि मान लीजिए जब हम क्या करते हैं, बगीचा लगाते हैं, ठीक है, कोई सा पौधा हम ले सकते हैं, तो इसमें क्या होता है, कुछ जगह खाली रह जाती है। क्या होता है, कुछ जगह खाली रह जाती है। तो आप ऐसे भी मान सकते हो उस जगह का इस्तेमाल करना, या फिर आप ऐसे मान सकते हो कि मान लीजिए जो बगीचा है, आपको ये तो पता है ना, अगर मान लीजिए बगीचे में जैसे कि आम को ही हमने लगा दिया, तो ये कुछ सालों में, तीन से पाँच सालों में क्या करता है, इसमें फलन होता है, या फिर कुछ ज़्यादा भी टाइम लग जाता है। तो ये पाँच साल तक हम क्या करेंगे, इसके लिए हम कुछ जैसे कि ऑर्नामेंटल तरीके से अलंकृत बाकी तरह से हम क्या करते हैं, उसमें याद रखिएगा घास को हम लगा देते हैं। तो इस घास को लगाना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा सोड कल्चर कहलाता है। खाली पड़ी भूमि को घास उगाकर ढकना ही क्या कहलाता है, सोड कल्चर कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है सायोन। सायोन क्या होता है, इसको करने से पहले याद रखिएगा एक बात आपके माइंड में सेट कर लीजिए कि सायोन, ठीक है, सायोन होता है, एक होता है रूट स्टॉक, एक होता है सायोन, एक होता है रूट स्टॉक। अब याद रखिए इन दोनों का प्रयोग है ये बडिंग करने के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है, याद रखिएगा बडिंग करने के लिए किया जाता है। इसे आप ऐसे समझिए, कोई एक शाखा हमने ले ली है, ठीक है, जिसका आकार ये है, और इसके जस्ट नीचे हम क्या करते हैं, इस प्रकार की हम शाखा ले लेते हैं। तो ये जो दोनों प्रक्रिया है ये दोनों आपस में जुड़ेगी, इसी को बोला जाता है बडिंग। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान समझना कि ये जो दोनों सेम आकार की है, ठीक है, एक ऐसे आकार की है, एक इस प्रकार की है, मतलब ये दोनों आपस में जुड़ जाएगी। हम इसे जोड़ना चाहिए तो ये जुड़ जाएगी, और ये जो संपूर्ण प्रक्रिया है याद रखिए ये कहलाती है बडिंग। लेकिन क्या आपको ये पता है कि जो नीचे वाला जो पार्ट है इसे क्या बोला जाता है और जो ऊपर वाला पार्ट है इसे क्या बोला जाता है? मतलब जो नीचे वाला जो पोर्शन है जिसे हमने जोड़ा था, या फिर जो जड़ है, जड़ वाला भाग है जिसे हम रूट स्टॉक बोलते हैं, याद रखिएगा जो जड़ वाला भाग होता है उसे हम बोलते हैं रूट स्टॉक, मूल वृंत। इसे क्या बोलता है, याद रखिएगा रूट स्टॉक। और ये जो ऊपर वाला जो पोर्शन है, ये जो ऊपर वाला जो पोर्शन रहता है जिसे हम ऊपर से लगाते हैं या फिर किसी अदर प्लांट से हम यूज़ करते हैं, प्लांट वेराइटी से हम यूज़ करते हैं, ठीक है। अदर प्लांट भी ले सकते हैं, वैसे कुछ प्रोसेस ऐसी होती है जिसमें अदर प्लांट को ले लेते हैं, लेकिन यहाँ पर हम बात करें केवल बडिंग की, तो बडिंग में याद रखिएगा कुछ अलग वेराइटी के, याद रखिएगा जो सायोन होता है ये किसी वैरायटी के हो सकते हैं जो कि अच्छा हमें उत्पादन दे सके, उसको हम ले लेते हैं। उसे हम क्या करते हैं, याद रखिएगा जो मूल वृंत होता है इस पर हम लगा देते हैं और ये जो संपूर्ण प्रोसेस है ये क्या कहलाती है, बडिंग कहलाती है। मेरा समझाने का मतलब बस यहीं पर यही है कि याद रखिएगा जो नीचे वाला जो पोर्शन होता है जो कि जड़ वाला भाग होता है इसे बोला जाता है रूट स्टॉक, और जो ऊपर वाला भाग होता है, ठीक है, जो कि ऊपर से लगा ऐसा है तो इसको क्या बोला जाता है, याद रखिएगा सायोन बोला जाता है, या फिर हिंदी में बोलना चाहो तो सांकुर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, सांकुर बोला जाता है। ठीक है, क्लियर होते हैं दोनों पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि रंगोली क्या है। अब तो रंगोली तो यार क्या समझाने की जरूरत है इसमें, लीपा पोती करते हो फिर रंगोली करते हो, सभी दिवाली पे की होगी आपने, दिवाली अभी निकली है तो रंगोली या फिर रंगाई पुताई तो आपने की है। वैसे आप देखना चाहो तो देख सकते हो कि भारत में हिंदू धर्म के लोगों द्वारा घरों में सूखे रंगों एवं रंगों की पुताई द्वारा आंगन को सजाना ही क्या कहलाता है, रंगोली कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है प्रिकिंग क्या होता है। तो याद रखिएगा प्रिकिंग मातृ क्यारी से पौधों को स्थानांतरित करना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा प्रिकिंग कहलाता है। क्या कहलाता है, याद रखिएगा प्रिकिंग कहलाता है। अब इसे आप याद रखिएगा ऐसे समझने की कोशिश करिए जिससे कि आप कभी नहीं बोलोगे कि याद रखिएगा जब हम पौधे को लगाते हैं बगीचे में तो सबसे पहले क्या होती है, याद रखिए इसकी पौध तैयार होती है, और ये जो पौध तैयार होती है याद रखिए ये कहलाती है नर्सरी। ठीक है, अगर मान लीजिए हम कोई बगीचा लगा रहे हैं तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इनकी सबसे पहले पौध तैयार करते हैं। पौध कहाँ पर तैयार की जाती है, नर्सरी में तैयार की जाती है। तो याद रखिएगा इस नर्सरी से, इस नर्सरी से, इस नर्सरी से याद रखिएगा जो हमारा मेन बगीचा है जहाँ पर हमें ग्रो करना है, इनको ट्रांसफ़र करना, ये जो हमने पौध तैयार की है इनको मेन बगीचे में ट्रांसफ़र करना है क्या कहलाता है, याद रखिएगा प्रीकिंग कहलाता है। अगर आप याद रखिएगा हर एक पॉइंट को समझने की कोशिश करोगे और समझकर याद करोगे ना तो आप कभी नहीं भूलोगे। इसलिए याद रखिएगा जितना संभव हो सके आप पॉइंट को पहले समझिए, उसके बाद में लर्न कीजिए उसे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि पोम। अब पोम क्या होता है, याद रखिए एक प्रकार का फल प्रकार है। तो ये किसका होता है, सेब और नाशपाती के। सेब और नाशपाती का जो फल प्रकार होता है ये होता है पोम। अगर हम बात करते हैं पेपो तो याद रखिएगा कुकुरबिटेसी फल, जैसे कि मान लीजिए तरबूज हुआ, खरबूज हुआ, खर ककड़ी हुआ, तो इन सभी की याद रखिएगा जो फल प्रकार होता है ये क्या कहलाता है, याद रखिए ये कहलाता है पेपो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है पारिस्थितिकी। तो पारिस्थितिकी में आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो याद रखिएगा जो हमारे चारों तरफ का जो वायुमंडल है इसी को पारिस्थितिकी बोला जाता है। आप ऐसे समझ सकते हो कि हमारे जो चारों तरफ का जो वायुमंडल है, ठीक है, इसी को क्या बोला जाता है, पारिस्थितिकी बोला जाता है। जैविक एवं अजैविक पदार्थों के संबंध के अध्ययन को ही क्या बोला जाता है, पारिस्थितिकी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि एपिफाइट कुछ पौधे अन्य पौधों पर उगते हैं। एपिफाइट का मतलब होता है, याद रखिए, अगर मान लीजिए कोई होस्ट प्लांट है, या फिर आप ऐसे मान सकते हो कोई दो प्लांट है जो कि क्या कर रहे हैं, आपस में आपस में एक दू, एक दूसरे के सहारे क्या कर रहे हैं, वृद्धि कर रहे हैं। तो ये जो संबंध होता है, ये जो संबंध होता है इसी को क्या बोला जाता है, याद रखिएगा एपीफाइट कहलाता है। दोबारा से समझ लीजिए कि कोई दो पौधे ऐसे हैं कि कोई दो पौधे ऐसे हैं जो कि आपस में क्या कर रहे हैं, आपस में एक दूसरे के साथ या फिर दोनों एक साथ क्या कर रहे हैं, डेवलप हो रहे हैं, एक दूसरे के साथ वृद्धि कर रहा है। तो इस अवस्था को ही क्या बोला जाता है, याद रखिएगा एपीफाइट बोला जाता है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करेंगे कि प्रकाश की अनुपस्थिति में पौधे के भागों का विकसित होना क्या कहलाता है, याद रखिएगा एटियोलेशन कहलाता है। यहाँ पर याद रखिएगा इसको आप जरूर नोट कर ले क्योंकि ये पॉइंट आपसे एग्जाम में पूछा गया है, और इसका भी आप जरूर नोट कर ले कि इकेबाना, तो इकेबाना क्या होता है, याद रखिए यह एक फूल प्रबंध का एक जापानीज तरीका होता है। यह एक फूल प्रबंधन का क्या होता है, याद रखिएगा एक जापानीज तरीका होता है। ठीक है, इसके साथ साथ यहाँ पर एक पॉइंट हमारा रह चुका है कि हेर्माफ्रोडाइट किसे बोला जाता है, तो ऐसे फूल जिनमें याद रखिएगा नर व मादा दोनों अंग पाए हैं उनको क्या बोला जाता है, याद रखिए हेर्माफ्रोडाइट बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जो कि आज का हमारा लास्ट पॉइंट रहेगा, और इसका याद रखिएगा सेकंड लेक्चर भी हम कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा शोरगुल हो रहा है इसलिए हम सेकंड क्लास में इसे क्लियर करेंगे। ठीक है, कुछ यहाँ पर पॉइंट शेष है अभी तक, तो सेकंड जो आपकी क्लास रहेगी ये भी हॉर्टिकल्चर की ही लगेगी, जिसमें हम जितने भी यहाँ पर शेष पॉइंट है जो कि आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं उन सभी को यहाँ पर कवर करेंगे। इसलिए याद रखिए इसका जो सेकंड लेक्चर आएगा उसे अब आपको बिल्कुल भी भूलना नहीं है, पूरा देखना है।